Hello friends, welcome to Khana Diaries. आज हम बनाएंगे mohanthal. Mohanthal भी बेसन से बनने वाली एक मिठाई है। बनती बेसन से ही है, लेकिन बेसन बर्फ़ी से काफ़ी अलग होती है। इसका टेस्ट और टेक्सचर दोनों ही बेसन बर्फ़ी से काफ़ी अलग होता है और दानेदार होता है। और इसको बनाने का प्रोसेस मैं आपको एकदम इजी वाला बताने वाली हूँ। बेसन में जो मोगरी लगाने वाला स्टेप है, मतलब दानेदार बेसन को करने का जो स्टेप है, वो बहुत ही ईजी तरीके से आज हम बनाएंगे। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने 2 cup बेसन लिया है। मेज़रमेंट के लिए आप कोई भी कटोरी या कप सेट कर लें, उसी से आप सभी चीज़ों को माप कर डालें। एक चौथाई कप दूध और एक चौथाई कप घी लिया है। दूध मैंने रूम टेम्परेचर वाला लिया है। दूध और घी को डालकर हम स्पून से सारे बेसन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो ये प्रोसेस हाथ से भी कर सकते हैं। हमें दूध, घी और बेसन को सिर्फ मिक्स ही करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि हमें इसमें दाना कैसे बनाना है। बहुत ही इजी स्टेप है और सबसे बड़ी बात, टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा। 1 से 2 मिनट में हम इसका दाना बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए, जब हमने दूध और घी और बेसन के मिक्सचर को हमें मिक्सर जार में डाल देना है। हमें अभी इसे सिर्फ चम्मच से मिलाया है और इसमें हमने कोई मेहनत नहीं की है। देखिए, सारे मिश्रण को हमें जार में डालना है और लीड लगाकर इसे हमें सिर्फ पल्स मोड पर 1 से 2 बार चलाना है। देखिए, इस तरीके से मैंने सिर्फ पल्स मोड पर इसको 1 से 2 बार चलाया है और देखिए दानेदार बेसन हमारा बनकर बिल्कुल तैयार है। आपको इस बेसन को छानने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें और कोई लम्स नहीं निकलेंगे। सारा बेसन इक्वल दानेदार तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा दाना बनकर तैयार हुआ है। और देखिए, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा है। अब इस बेसन को हमें सेकना है। सेकने के लिए मैंने आधा कप घी ले लिया है। मैंने मेल्टेड घी लिया है, आप चाहें तो जमा हुआ भी ले सकते हैं। घी अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद हमें इसमें बेसन डाल देना है। सारे बेसन को हमें इसमें डाल देना है और लो फ्लेम पर हमें इसे चलाते हुए कंटिन्यू इसको सेकते रहना है जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए और इसमें से खुशबू ना आने लगे। अभी आपको ऐसा लग रहा होगा कि इसमें घी कम है, लेकिन जैसे जैसे बेसन सिकता जाएगा वो सारा घी रिलीज़ कर देगा और हिलाने में हमें बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। देखिए, हमें इस प्रोसेस बिल्कुल लो फ्लेम पर करना है। बेसन, बेसन की भुनाई हम जितनी धीमी आंच पर करेंगे, mohanthal उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगा। इस प्रोसेस को करने में हमें 10 से 12 मिनट लगेंगे। आप इसमें जल्दबाजी बिल्कुल ना करें, इसे आराम से सेकते रहें।
क्योंकि मेहनत हमें बस यही करनी है। अभी तक तो हमने इसमें कोई मेहनत का काम किया नहीं था। धीरे धीरे हम इसे सेकते रहेंगे। देखिए धीरे धीरे घी छूटता जा रहा है और हिलाने में सॉफ्ट होता जा रहा है। इसको सीखने में थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है। देखिए सकते सकते बेसन कितना अच्छा से फूल गया है। अभी हम इसका कलर और चेंज कर देंगे, इसे हमें अच्छे से और सेकते रहना है। देखिए धीरे धीरे सेकते सेकते इसका कलर काफ़ी चेंज हो गया है। अभी हमें इसमें एक प्रोसेस और करना है। इसमें हम दूध ऐड करेंगे। दूध ऐड करने से क्या होगा कि जो दाना हमने बनाया था वो एज it is बना रहेगा, बिल्कुल भी मेल्ट नहीं होगा और बहुत ही दानेदार मोहनथाल बनकर तैयार होगा। इस प्रोसेस को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि बहुत ही ज़रूरी है। ऐसा करने से ही मोहनथाल का टेस्ट और टेक्सचर आता है, क्योंकि मोगरी वाली बेसन की बर्फ़ी भी हम बनाते हैं तो उसका भी तरीका यही है, लेकिन उसमें इस तरीके से बीच में दूध नहीं ऐड किया जाता। देखिए मैंने वन फोर्थ कप दूध लिया है, रूम टेम्परेचर वाला दूध है, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। लो फ्लेम पर जब तक कि जो हमने दूध डाला है वो सारा सूख ना जाए तब तक हमें इन्हें सेकते रहना है, क्योंकि दूध डालने की वजह से बेसन गीला हो गया है तो बर्फ़ी अच्छे से जम नहीं पाएगी, इसलिए आप इसे अच्छे से सूखने दें और तब तक इसे सेकते रहें। जब तक कि ये दोबारा से घी छोड़ने ना लगे तब तक हमें इसे सेकते रहना है। ये प्रोसेस हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर ही करना है। और देखिए बेसन का कलर काफ़ी चेंज हो गया है। बस अब दूध सूख जाए तब तक हमें इसे और सेकते रहना है। दूध काफ़ी सूख गया है और घी भी छूटने लगा है। अब हम गैस बंद कर देंगे और सारे मिश्रण को हम एक बाउल में निकाल लेंगे। मिश्रण काफ़ी गर्म है इसलिए हमें इसे एक साइड रख देना है और सेम पैन में हम चाशनी बनाकर तैयार करेंगे। हमें दूसरा पैन लेने की ज़रूरत नहीं है, हम इसी बर्तन में चाशनी बना लेंगे। चाशनी बनाने के लिए मैंने एक कप चीनी ले ली है, दो कप बेसन के साथ एक कप चीनी और आधा कप पानी। अब जब तक चीनी अच्छे से ना मेल्ट हो जाए तब तक हम इसे कंटिन्यू हिलाते रहेंगे।
यही रेशियो रखना है।
चीनी जब मेल्ट होने लगे तो हम इसमें कुछ धागे केसर के डाल देंगे। मैंने दस बारह धागे केसर के इसमें ऐड कर दिए हैं ताकि अच्छे से कलर और खुशबू आ जाए। जब तक चाशनी पक रही है तब तक हम मोहनथाल के मिश्रण आधा कप मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें और आप नहीं डालना चाहते तो भी मोहनथाल आपका बहुत ही टेस्टी बनने वाला है, इसलिए आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये कोई एसेंशियल नहीं है। मिल्क पाउडर के बिना भी मोहनथाल बनाया जा सकता है, लेकिन मिल्क पाउडर डालने से थोड़ा सा टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है, इसलिए मैंने ऐड कर दिया है। देखिए मैंने मिल्क पाउडर को इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है और जिसमें हमें मोहनथाल सेट करना है बर्तन को मैं अच्छे से ग्रीस कर आप कोई भी थाली या ट्रे ले सकते हैं। मैंने उसके ऊपर बटर पेपर भी लगा दिया है ताकि मोहनथाल को निकालने में इजी रहे।
और उसकी शेप बिल्कुल भी ख़राब ना हो, इसलिए मैंने इसमें बटर पेपर लगा दिया है। बटर पेपर को भी हम उसी ब्रश से ग्रीस कर लेंगे और इसे हम एक साइड रख देंगे। अब चाशनी हमारी लगभग पककर तैयार होने वाली है तो मैंने उसमें एक pinch orange food colour add कर दिया है, जो बर्फ़ी बनाने के लिए आला जाता है। आधा चम्मच मैंने इसमें Elaichi powder ऐड कर दिया है। उन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चाशनी पककर तैयार होने वाली है। एक बार मैं चेक कर लेती हूँ। mohanthal बनाने के लिए हमें एक तार की चाशनी चाहिए। अगर आपको फटाफट से जमा कर तैयार करना है तो आप डेढ़ तार की चाशनी भी बना सकते हैं, लेकिन एक तार की चाशनी से बनाया हुआ mohanthal काफ़ी दिनों तक सॉफ्ट बना रहता है। देखिए एक तार बन चुका है। एक से दो मिनट हम चाशनी को उसके बाद जो हमने बेसन और Milk पाउडर का मिश्रण तैयार किया था उसे इसमें ऐड कर देंगे। गैस का फ्लेम अभी मैंने लो रखा हुआ है, गैस बंद नहीं की, क्योंकि जो हमने इसमें Milk पाउडर ऐड किया था वो अभी हमने पकाया नहीं है, इसलिए मैं चाशनी में डालकर इस मिश्रण को दो से तीन मिनट तक अच्छे से पका लूँगी। उसके बाद ही हम इसे सेट होने के लिए रखेंगे। चाशनी में सारा मिश्रण अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए कलर देखिए कितना अच्छा आया है। बस हमें यही वाला कलर चाहिए था। तो खुशबू तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही है। ये देखने में भी थोड़ा पतला लग रहा है, लेकिन हम इसको दो से तीन मिनट अच्छे से पका लेंगे तो ये गाढ़ा हो जाएगा और उसके बाद हम इसे सेट होने के लिए रख देंगे। मैं इसे पाँच से छः घंटे के लिए रखूँगी सेट होने के लिए। अगर आपको थोड़ी ज़्यादा जल्दी है तो आप चाशनी थोड़ी सी कड़क बनाएं तो ये फटाफट से जमकर सेट हो जाएगा। देखिए साइड्स में बबल आने लगे हैं। सारा मिश्रण अच्छे से पक चुका है और चाशनी भी अच्छे से गाढ़ी हो गई है। तो हम गैस बंद कर देंगे और मिश्रण को जो बर्तन हमने पहले से ग्रीस करके रखा है उस बर्तन में डाल देंगे। देखिए सारा घी छूट चुका था। देखिए बर्तन बिल्कुल साफ हो गया। घी छूटने तक ही हमें mohanthal को पकाना है। अब मैंने इसे सेट होने के लिए रख दिया है। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट और वर्क अभी लगा दें और आप चाहें तो जमने के बाद भी लगा सकते हैं। मैं इसको स्पैचुला से ऊपर से इवन कर देती हूँ और उसके बाद इसमें चांदी का वर्क और ड्राई फ्रूट लगाकर सेट होने के लिए पाँच से छः घंटे के लिए रख देती हूँ। चांदी का वर्क बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप पसंद नहीं करते हैं तो आप ना लगाएं। आप अपनी पसंद के नट्स इसमें डालकर इसको डेकोरेट कर सकते हैं और आप इसको डेकोरेट नहीं भी करेंगे तो भी ये उतना ही टेस्टी लगने वाला है।
बस डेकोरेशन करने से ऊपर से इसकी सुंदरता बढ़ जाती है, बाकी टेस्ट तो वही आने वाला है। मैंने बादाम और पिस्ता की बारीक बारीक कतरन कर कर इसमें डाल दी है। आप चाहें तो अपनी पसंद के नट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। स्पैचुला से मैं सारे नट्स एक बार अच्छे से सेट कर देती हूँ ताकि ये सूखने के बाद निकले ना। और सबसे लास्ट में कुछ केसर की पत्तियाँ मैं इस पर डाल देती हूँ। अभी mohanthal गीला है तो ये अच्छे से चिपक जाएंगी। देखिए पाँच से छः घंटे हो गए हैं और हमारी मिठाई बनकर बिल्कुल तैयार है। और देखिए बटर पेपर लगाने का यही फ़ायदा होता है कि हमने ऐसे इसे उठा लिया है। अब हम इसके पीसेस कर लेते हैं। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसके पीसेस कर सकते हैं, बड़े छोटे जैसे आप चाहें। मैं चौकोर चौकोर पीस में इन्हें कट कर रही हूँ। और आप देखिए कितना इजीली ये कट हो रहा है, कितना सॉफ्ट है। अब mohanthal को हम सर्व कर लेते हैं। आप देखिए कितने अच्छे पीसेस बने हैं, बहुत ही शानदार mohanthal बनकर तैयार हुआ है। और जब ये बन रहा था तो पूरे किचन में इसकी खुशबू फैल रही थी। राखी का त्यौहार आने वाला है, आप चाहें तो राखी पर इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है और मैं तो कहती हूँ आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बनाकर बहुत ही अच्छा लगेगा। और देखिए मैं आपको एक पीस दिखाती हूँ, इसमें कितने अच्छे कट्स आए हैं। देखिए बर्फ़ी इतनी अच्छी सेट हुई है, शानदार mohanthal बनकर तैयार हुआ है। mohanthal मिठाई की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।